Hello friends, welcome to Visual Vocabulary for Smart Students brought to you by MAHENDRAGURU, the Brahmastra for Success. So, रोज की तरह ही आज भी हमारे पास टेन वर्ड्स जिनको कि हम डिस्कस करेंगे आपके साथ इमेजेस के हेल्प से। तो आइए चलते हैं हमारे पहले वर्ड की ओर। नाउ अब देखिए, आज वर्ल्ड पेरेंट्स डे है और उसी के संबंध में हमने यह इमेज दिया है और उसी के संबंध में यहाँ पर ये शब्द भी दिया हुआ है। देखिए, पहला वर्ड है abase. Now abase is a verb, it means to insult. अगर हिंदी में कहें इसका मतलब होता है बेइज्जती करना। So abase is a verb, it means to insult and Hindi में बेइज्जती करना। जो इसके सिनोनिम्स हैं वो है डिसग्रेस या फिर बिलिटल। पर्यायवाची जो आप कह सकते हैं डिसग्रेस या फिर belittle. Now the antonyms are compliment और ऑनर। अगर हम विलोम की बात करें तो वो है कॉम्प्लीमेंट या फिर ऑनर। अब देखिए, जो इमेज दे रखी है, पेरेंट्स यहाँ पर खड़े हैं, आप दाईं तरफ देख सकते हैं लाइन लगा के शायद फॉर्म लेने के लिए। यहाँ पर आपको इमेज दिख रही होगी एक फादर की अपने डॉटर के साथ। अब देखिए नीचे लिखा है never abase your parents, they are God's gift to you. तो कभी भी अपने पेरेंट्स की कभी भी बेइज्जती मत करिए, क्योंकि वो आपको ईश्वर का गिफ्ट है और आपको शायद पता नहीं है कि उन्होंने आपके लिए कितना स्ट्रगल किया है। आइए हम चलते हैं हमारे अगले वर्ड की ओर। Now next word is abhorrence. It's a noun, it means strong hatred. Hindi में कहें इसका अर्थ है नफरत। अब देखिए सिनोनिम्स इसके हैं डिस्गस्ट और डिटेस्टेशन। जो पर्यायवाची हैं वो है डिस्गस्ट या फिर detestation. Now the antonyms are liking और फॉन्डनेस। जो इसके विलोम शब्द हैं वो है लाइकिंग या फिर फॉन्डनेस। अब देखिए जो सेंटेंस है यहां पर दिया हुआ है इस प्यारे से बच्चे के सेंस में, वो ये है I have a strong abhorrence towards slow internet connection. यानी कि ये जो बच्चा है ये रो रहा है और रोते हुए कह रहा है कि इसको बहुत नफरत है स्लो इंटरनेट कनेक्शन से। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी इसकी बात से इत्तेफाक रखते हैं। आइए हम चलते हैं हमारे अगले शब्द की ओर। Now next word is accentuate. It's a verb, it means to focus attention. Hindi में कहें तो ध्यान देना। So accentuate is a verb, it means to focus attention. Hindi में ध्यान देना। The synonyms right here, they are emphasize और highlight. हम अगर बात करें पर्यायवाची की तो वो है emphasize या फिर highlight. Now the antonyms are mask और disguise. जो विलोम शब्द हैं वो है मास्क या फिर disguise. अब देखिए यहां पर आपको इमेज दिख रही है एक स्टूडेंट की स्टडी करते हुए, उसी संदर्भ में हमने यहां पर कहा हुआ है those aspirants who accentuate on studying with full attention achieve success in a short span of time. यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जो पूरा ध्यान लगाकर पढ़ाई करते हैं या पढ़ाई में पूरा ध्यान लगाते हैं फुल अटेंशन के साथ, उनको सक्सेस जल्दी मिलती है कंपैरेटिवली दूसरे छात्रों के कंपैरिजन में। आइए हम चलते हैं हमारे अगले शब्द की ओर। Now next word is acquittal. It's a verb, it means to leave.
Hindi में कहे तो छोड़ देना या त्याग देना भी कह सकते हैं। Now acquittal is a verb, it means to leave. Hindi में छोड़ देना या त्याग देना। Now the synonyms are exemption और डिस्चार्ज। अब देखिए जो इसके पर्यायवाची हैं वो हो सकते हैं एग्जेम्पशन या फिर discharge. Now the antonyms are conviction और अक्यूज। अब देखिए जो एंटोनिम्स हैं इसके हो सकते हैं विलोम हो सकते हैं कन्विक्शन या फिर अक्यूज। अब यहां पर देखिए जो हमारे बॉलीवुड एक्टर हैं संजय दत्त, उनकी इमेज दिख रही है। ये उनकी इमेज जब वो जेल से बाहर आ गए थे फाइनली रिहा होने के बाद, तब की इमेज है। और देखिए यहाँ पर सेंटेंस दिया हुआ है, he walked out of he walked out after his acquittal on the completion of his jail term. यानी कि जब इनकी जेल टर्म खत्म हो गई उसके बाद ये वॉक आउट कर गए जेल से। आइए हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर। Next word is afebrile. Now it's an adjective, it means healthy. Hindi में कहें तो इसका अर्थ है स्वस्थ। So afebrile, it's an adjective, इसका हिंदी में मतलब है स्वस्थ and means healthy in English. The synonyms are sound और वेल। जो पर्यायवाची है वो है साउंड या फिर well. The antonyms are feverish और पायरेटिक। जो विलोम शब्द है वो है फीवरिश या फिर पायरेटिक। अब देखिए यहाँ पर इमेज दे रखी है एक हैप्पी फैमिली की, उस संदर्भ में यहाँ कहा गया है a home maker forms the roots of an afebrile family. यानी कि जो होम मेकर होती है, जो कि ज्यादातर फीमेल्स होती हैं, वो किसी भी हेल्दी फैमिली की रूट या जड़ें फॉर्म करती हैं। आइए हम चलते हैं हमारे अगले शब्द की ओर। Now the next word is allegory. Alright, now allegory और allegory कह सकते हैं आप। It's a noun, it means story telling. Hindi में कहें तो रूपक कथा कहा जाता है इस चीज को। So allegory, it's a noun, it's a story telling, रूपक कथा कह सकते हैं। सिनोनिम्स are epilogue और अ पैराबल। अगर हम बात करें पर्यायवाची की तो एलेगोरी के जो पर्यायवाची है वो है एपिलॉग या फिर parable. Now the antonyms are reality और ट्रुथ। अब देखिए जो विलोम शब्द है वो है रियलिटी या फिर ट्रुथ। अब देखिए यहाँ पर आपको इमेज दिख रही है कि एक टीचर बहुत अच्छे से स्टोरी बता रही है और उसी संदर्भ में हमने यहाँ कहा हुआ है the teacher is narrating an allegory, यानी कि ये जो टीचर है, जो मैडम है यहाँ पर, वो बच्चों को स्टोरी सुना रही है। आइए हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर। Okay, next word is amend. It's a verb, it means to make better. Hindi में सुधारना। So amend is a verb, it means to make better. Hindi में बात करें तो सुधारना। The synonyms are rectify और improve, यानी कि जो इसके पर्यायवाची हैं वो है रेक्टिफाई या फिर improve. The antonyms are worsen और डिग्रेड। जो इसके विलोम शब्द है वो है वर्सन या फिर डिग्रेड। अब देखिए जो सेंटेंस है वो यहाँ पर जो इमेज दे रखी है उसी के संदर्भ में है और वो है the doctors amended their mistake of giving the patient a wrong medicine by mistake. यानी कि जो यहाँ पर डॉक्टर्स की आपको टीम दिख रही है, उन्होंने शायद गलती से पेशेंट को कोई गलत दवा दे दी थी, लेकिन उन्होंने इस गलती को सुधार लिया, they amended their mistake. आइए हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर। अब देखिए जो नेक्स्ट वर्ड है वो है apogee. It's a noun, it means the highest point. Hindi में बात करें तो आप शिरोबिंदु कह सकते हैं।
So apogee is a noun, it means the highest point. Hindi में शिरोबिंदु कहा जा सकता है। Synonyms are pinnacle और एपेक्स। अगर हम बात करें इसके पर्यायवाची की तो वो है पिनाकल या फिर apex. The antonyms are base और नादिर। जो इसके विलोम शब्द है वो है बेस या फिर नादिर। अब देखिए जो यहाँ पर इमेज दिख रही होगी आपको माउंटेन की, और कुछ माउंटेनियर्स देखिए नीचे की ओर वो जा रहे हैं ऊपर। ओके, उसी संदर्भ में यहाँ कहा गया है the climbers are about to reach the apogee of the mountain, यानी कि ये जो क्लाइंबर्स है, जो ये माउंटेनियर्स हैं, they are about to reach जो टॉप मोस्ट पॉइंट है, यहाँ जो शीर्ष बिंदु है इस पहाड़ का, वो बस पहुंचने ही वाले हैं वहां पे। आइए हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर। Now the next word is asseverate. So it's a verb, it means to accept. Hindi में कहें तो स्वीकारना। So asseverate is a verb, it means to accept. Hindi में कहें तो स्वीकारना। देखिए जो सिनोनिम्स हैं वो है अफर्म या फिर अवाउ, यानी कि जो इसके पर्यायवाची हो सकते हैं वो है अफर्म या फिर अवाउ। जो आपके एंटोनिम्स है इसके वो है डिनाई या फिर नेगेट, यानी कि जो विलोम शब्द है वो है डिनाई या फिर नेगेट। अब देखिए यहाँ पर इमेज दे रखी होगी, एक बहुत ही प्यारी सी यहाँ पर बिल्ली है ये, और शायद ये अपनी गलती को मान रही है और काफी गिल्टी सा लुक है इसके चेहरे पर। उसी संदर्भ में यहाँ कहा है looks like the cat assevered its mistake, यानी कि जो बिल्ली है शायद वो अपनी गलती मान गई है, यानी कुछ बदमाशी करी होगी तो गलती मान गई। खैर चलिए अब चलते हैं हमारे अगले शब्द की ओर। अब देखिए नेक्स्ट वर्ड है averse. It's an adjective, it means opposing. Hindi में कहे तो विरोधी। So averse is an adjective, it means opposing. Hindi में कहे तो विरोधी। Synonyms are hostile और रिलक्टेंट। जो इसके पर्यायवाची हैं वो है होस्टाइल या फिर reluctant. The antonyms are willing और लाइकिंग। देखिए जो विलोम शब्द है वो है विलिंग या फिर लाइकिंग। अब देखिए यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑपोजिशन वाले दिख रहे होंगे या विरोध करते हुए लोग दिख रहे होंगे। अब देखिए उसी उन्हीं संदर्भ में हमने ये कहा है don't pay heed to those who are averse to your idea just because of their ego. So भले ही ऐसे जितने लोग हो, लेकिन अगर ऐसे कोई भी लोग हैं या कितने भी लोग हैं जो आपकी आइडिया के खिलाफ है सिर्फ अपने ईगो की वजह से, तो उन पे कोई ध्यान मत दीजिए। आइए हम चलते हैं हमारे, अब यही हो गया, अब चलते हैं हमारे जो आखिरी का पेज है thank you page, उसकी ओर। So here it is. And आज का जो हमारा ये वीडियो था Visual Vocabulary का, उसमें बस इतना ही। अगले वीडियो में हम कुछ और नए वर्ड्स के साथ वापस लौटेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि हमारा ये जो Visual Vocabulary का एपिसोड था, जो ये यहाँ पर सेशन था, वो आपको पसंद आया। एंड डेफिनेटली हमको बताइए अपने फीडबैक में वीडियो के लिंक के कमेंट बॉक्स के अंदर कि आपको कैसा लगा और आप क्या इंप्रूवमेंट्स चाहते हैं इस वीडियो में। साथ ही में जो हमारा MAHENDRAGURU जो ऐप है ये गूगल प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कर लीजिए अब तक आपने डाउनलोड नहीं किया है तो। एंड जो हमारा एफ बी पेज है उसको लाइक करते रहिए और लाइक करवाते हुए रहिए। जो हमारा YouTube चैनल है वो तो खुद करे रहिए सब्सक्राइब, और बाकी जितने भी आप जानते हैं सबसे सब्सक्राइब करवाते रहिए, क्योंकि आपकी सफलता में ही हमारी सफलता है। Your success is our success. Thank you.